हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे adani total gas की, और आज भी जो है इसके अंदर फ्लैट सा कारोबार रहा। हालांकि सवेरे अभी देखें तो इसके अंदर 640 के आसपास जो है इसने ओपनिंग दी थी। बुल्स ने जो है ऊपर जो है इसको खींचा था। जैसे कि कल भी अगर देखें तो हमने बात की थी कि ये जो कल जो है डोजी कैंडल बनी थी, ये कल की जो ये ग्रीन कैंडल थी, तो ये डोजी कैंडल होती है वो कंफ्यूज कैंडल होती है कि बुल्स और बेयर्स दोनों ही जो है कंफ्यूज होते हैं कि शेयर के प्राइस को ऊपर लिया जाए या फिर नीचे लिया जाए। तो आज के दिन की अगर बात करें तो ऐसा लग रहा था कि ऊपर में खुला 640 के करीब खुला, लेकिन वहाँ पर से जो है बेयर्स वापस से खींच कर नीचे ले आए और प्राइस जो है जिस प्राइस के ऊपर अवेलेबल था 635 के आसपास, उसी के आसपास छः सौ तैंतीस, छः सौ तैंतीस के आसपास जो है क्लोजिंग दी। कैंडल स्टिक पैटर्न जो होती है काफ़ी जो है इसके जो है असर भी रहता है, एक इंपॉर्टेंट इंडिकेटर भी होता है, हो सकता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे कि ये एक पर्टिकुलर कैंडल जरा देखिए, ये ग्रीन कैंडल की कैंडल, बेरिश कैंडल इसको कह, कह सकते हैं, शूटिंग स्टार या फिर बेरिश हैमर सा कैंडल है। उसके बाद देखें तो आप इसके अंदर जो है एक गिरावट देखने को मिली। इसका हाई अगर देखें तो तकरीबन छः सौ साठ रुपये के आसपास था यहाँ पर आप देखें तो, और ये उसके बाद जो लो है तकरीबन छः सौ तीस रुपये के आसपास बनाया, तो ऑलमोस्ट जो है फाइव परसेंट के आसपास की इसके अंदर गिरावट रही। तो मतलब कि ये जो है कैंडल स्टिक पैटर्न, इसको भी पहचानना जो है ज़रूरी भी कभी कभी जो है बनता है। फिलहाल देखें तो छः तो छः सौ तैंतीस रुपये का प्राइस है। इसका बोलिंजर बैंड का इंडिकेटर भी लगा कर देखेंगे कि यहाँ पर जो है क्या चल रहा है। और आगे देखें, इससे पहले यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये वेस्ट कोस्ट पेपर, जो लोग नए हैं उनको मैं बता दूं कि दस तारीख को, दस अगस्त को अभी अभी जो है इसके ऊपर हमने शेयर किया था, पाँच सौ रुपये के ऊपर इसका प्राइस था। यहाँ पर I think आप इसको देख पा रहे होंगे, पाँच सौ रुपये के पाँच सौ एक रुपये के आसपास जो है शेयर किया था, और अभी इसका प्राइस आप देख सकते हैं आज ही इसने जो है छः सौ नौ रुपये का जो है हाई टच किया। तो ऐसे ही वीडियोस के लिए जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया फ्रेंड्स, अभी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। डेली जो है हम एक शॉर्ट वीडियोस अपलोड करते हैं, इसके अंदर भी आपको एक अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। कई शेयर ऐसे होते हैं जिसके अंदर जो है देर से तेज़ी आती है, कहीं इसके अंदर जो है तुरंत तेज़ी आ जाती है, और कई के अंदर जो है स्टॉप लॉस भी ट्रिगर होते हैं। लेकिन एक मतलब कि अगर आप देखते हैं और तो जो है इसके अंदर थोड़ी सी अपनी भी रिसर्च करते हैं तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। और हमेशा मैं कहता हूँ कि स्टॉप लॉस का जो है आप ज़रूर ध्यान रखें, स्टॉप लॉस को जो है यूज़ ज़रूर करें। और आज देखें तो ये पंद्रह मिनट का चार्ट है, तो यहाँ पर भी अब आप देखें तो जब सुप्रीम कोर्ट की सुनवाई थी उसके बाद से लेकर अब तक परसों का दिन, कल का दिन और आज का दिन, तो यहाँ पर देखें तो एक सुस्त इसके अंदर जो है अभी कारोबार चल रहा है। लेकिन यहाँ पर जो है अभी बोर होने की ज़रूरत नहीं है, because कि ये ट्वेंटी नाइन अगस्त को जो है नेक्स्ट इसकी हियरिंग हो सकती है, तो वो ज़्यादा दूर है नहीं। अगले हफ्ते और उसके बाद के अगले हफ्ते की अगर बात करें तो तकरीबन मंगलवार को है, अगले हफ्ते नहीं उसके बाद के हफ्ते के मंगलवार को, ट्यूसडे को। आज अब गुरुवार तो हो गया, कल जो है आखिरी दिन है इस हफ्ते का। तो अगर ट्रेडिंग सेशन की बात करें तो तकरीबन छः सात ट्रेडिंग सेशन ही जो है निकलना बाकी है। तो तब तक के लिए स्टे ट्यून, और इसके ऊपर हम डेली अपडेट भी लाते हैं, तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, सब्सक्राइब करे बगैर न जाए। हमारे दूसरे वीडियोज़ भी आप ज़रूर देखें। यहाँ पर देखें तो ये इसका वीकली चार्ट है, तो इसके अंदर भी देखें तो एक छोटा सा यहाँ पर जो है एक चिंता का भी अभी जो है माहौल थोड़ा सा जो ज़्यादा नहीं, थोड़ी सी यहाँ पर जो है चिंता अभी यहाँ पर लग रही है, क्योंकि ये पिछली बार कई बार इसके ऊपर बात की थी कि एक बेरिश कप एंड हैंडल सा यहाँ पर जो है पैटर्न बना हुआ है, ये अगर आप देखेंगे तो उसके बाद लगातार एक जो है ये रेंज बाउंड में है। तो अब इस बेरिश जो है कप एंड हैंडल का, ये जो कप का इसका जो हैंडल का जो ये हाई है, मतलब कि तकरीबन ये हाई है आठ सौ चौबीस रुपये के आसपास का। इसके ऊपर जब तक मतलब कि ये अगर एक बार निकल जाए तो जो है ये एक मतलब कि जो करेक्शन का एक चिंता का विषय है वो जो है मिट जाता, मतलब कि मिट सकता है, ऐसा लग रहा है। और सबसे पहले का इंडिकेटर अभी देखें तो ये जो नाइन वीक का मूविंग एवरेज है, ये वीकली चार्ट है जो कि अभी छः सौ बासठ रुपये के आसपास है। ये जो ऊपर की वाइट कलर की लाइन है, सबसे पहले इसके ऊपर निकले, उसके बाद छः सौ अस्सी को क्रॉस कर कर सात सौ बीस को फिर क्रॉस कर दे तो जो है एक इसके अंदर तेज़ी की शुरुआत हो सकती है। तो सबसे पहले तो ये जो है नाइन वीक का मूविंग एवरेज को पार कर कर ऊपर क्लोजिंग देना ज़रूरी है। अगर ये हो जाता है तो अच्छा यहाँ पर रह सकता है। अभी इसका जो कि ये जो है ज़्यादा दूर है नहीं, छः सौ तैंतीस का प्राइस है अभी। और अभी जो है क्योंकि ये नाइन वीक का मूविंग एवरेज काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कल भी इसके ऊपर हमने बात की थी कि हिंडनबर्ग की रिपोर्ट जब से आई थी तब से लेकर अब तक इसके ऊपर ये निकला नहीं है फ़िलहाल। तो अगर इसके ऊपर ये निकलता है और वहाँ पर टिकता है तो अच्छी बात रह सकती है। और ये बोलिंजर बैंड भी इसका ये इंडिकेटर भी लगाया तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये इंडिकेटर भी हो सकता है टेक्निकल चार्ट के ऊपर अगर आप बात करें तो। जैसे कि इसकी ये निचली लाइन को जैसे ही टच करता है इसके अंदर बाउंस बैक आने की संभावना रहती है। ऊपरी लाइन का टच करता है तब एक रजिस्टेंट का फेस करने का मतलब कि वहाँ से थोड़ी सी गिरावट आने की संभावना रहती है। हालांकि ये जो मूवी जो लाइन्स होती है डेली वो भी चेंजेस होती रहती है। ज़्यादा नीचे आए तो वो लाइन भी जो है नीचे आने लगती है, ज़्यादा ऊपर जाए तो वो लाइन जो है ऊपर भी जाने लगती है। लेकिन एक अंदाज़ा रहता है, जैसे कि आप खुद देख सकते हैं यहाँ पर अगर टच किया उसके बाद एक बाउंस बैक आया, फिर यहाँ पर टच किया फिर से एक बाउंस बैक आया, यहाँ पर टच किया फिर से एक बाउंस बैक आया, ऊपर में ऊपरी लाइन को टच किया उसके बाद जो है एक लगातार इसके अंदर थोड़ी सी गिरावट रही और अभी फ़िलहाल निचली लाइन के आसपास ये काम कर रहा है। और ये जो लाइन है थोड़ी सी हल्की सी जो है कर्व होकर नीचे आ रही है, ज़्यादा नहीं है। तो फिलहाल जो है ये निचली जो बोलिंजर बैंड की लाइन है जो कि अभी छः सौ अट्ठाईस रुपये कैलकुलेट होकर आ रही है, उसी के आसपास ये काम कर रहा है। और यहाँ पर देखें तो जैसे कि ये डेली चार्ट के ऊपर सपोर्ट और रजिस्टेंस कहाँ पर दिख रहे हैं, तो यहाँ पर अभी छः सौ तैंतीस का प्राइस है। नीचे में अभी देखें तो एक तो छः सौ पच्चीस रुपये से लेकर छः सौ बीस का जो जोन है ये पहला यहाँ पर रजिस्टेंस दिख सपोर्ट दिख रहा है। और दूसरा अगर सपोर्ट देखें जो मेजर सपोर्ट जो है वो पाँच सौ अस्सी से छः सौ रुपये का जो जोन है, इसके बाद भी हमने कई बार जो है बात की। तो ये दोनों के दोनों जो है, और ये जो है एक बड़ा सपोर्ट यहाँ पर निकल कर अभी जो कि लग रहा है पाँच सौ अस्सी से छः सौ रुपये का जोन। और छोटे सपोर्ट की बात करें तो छः सौ पच्चीस से छः सौ बीस रुपये का जोन। रजिस्टेंस की बात करें तो यहाँ पर छः से कि ये छः सौ पचास रुपये का जोन, क्योंकि ये काफ़ी दिनों के पहले अभी देखें तो यहाँ पर चार पाँच दिन से अगर देखें तो ये एक पहले सपोर्ट बना हुआ था, पहले भी रजिस्टेंट था। उसके बाद जब इसके I think ये रिजल्ट का टाइम था जब आने वाला था या फिर रिजल्ट आ चुका था, तब जो है इसके अंदर एक बाउंस बैक आया था, छः सौ पचास को क्रॉस कर कर ऊपर निकला। उसके बाद जो है लगातार छः सात दिन चार पाँच दिन अगर देखें तो यहाँ पर इसने सपोर्ट लिया। उसके बाद जब सुप्रीम कोर्ट की सुनवाई आई और तारीख जो है थोड़ी सी टल गई, उसके बाद थोड़ा सा हल्का सा, ये ज़्यादा गिरावट नहीं है, थोड़ी सी हल्की छः सौ पचास को जो है नीचे में मतलब कि इसको तोड़कर नीचे आया है। तो अभी जो है यही एक जो है रजिस्टेंस बना हुआ है, पहला रजिस्टेंस। उसके बाद का रजिस्टेंस हमने ऑलरेडी देखा, एक तो ये छः सौ अस्सी रुपये का जोन है और 680 से 720 का जो जोन है ये एरिया है पर्टिकुलर, ये चालीस रुपये का एरिया ही जो है एक नेक्स्ट इसका जो है रजिस्टेंस बन सकता है। और जैसे कि हमने वीकली चार्ट के ऊपर भी देखा कि ऊपरी लेवल के ऊपर जो है इसने एक बड़ा गैप भी छोड़ा है, लेकिन उसके बाद हम बाद में करेंगे जब ये पहले कुछ रजिस्टेंस को अगर ये पार करता है तो अब जो है अच्छा रह सकता है। और जो रेंज सपोर्ट और रजिस्टेंस की देखा है उसको ऊपर जो है नज़र रखना यहाँ पर ज़रूरी बनता है अभी फ़िलहाल। और कल फिर से इसके ऊपर बात करेंगे। और आज के वीडियो में इतना ही, हमारे दूसरे वीडियो भी ज़रूर देखें दोस्तों और सब्सक्राइब ज़रूर कर ले हमारे चैनल को। आज के वीडियो में इतना ही, अगर अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें और ऐसे वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कर ले। इसके ऊपर हम डेली अपडेट लाते रहते हैं। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाई, मेरी तरफ से कोई भी बाय या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.